हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने बैक पार्ट आपके साथ शेयर किया हुआ है और ये देखिए बॉर्डर की वीडियो और ये design की वीडियो मैंने शेयर की हुई है और आर्म होल देखिए मैंने बना लिया है, आर्म होल की वीडियो भी मैंने अपलोड कर दी है। तो मैं आज ये बताऊंगी कि फ्रंट साइड के ये जो हमारा बॉर्डर है, जो हम फ्रंट साइड का एक पार्ट बनाएंगे और ये बॉर्डर से स्टार्ट करेंगे और बटन पट्टी भी आपको बताना बताऊंगी कि कैसे हमने उसमें set करना है और इस design को कैसे set करना है बॉर्डर को भी। तो ये देखिए 110 फंदे में मैंने ये बॉर्डर बनाया हुआ था, क्योंकि 20-20 के मल्टीपल से हमारा ये design बनता है। और देखिए ये 20-20 करके तो 100 हो गए और यहाँ पर पांच फंदे हमने उल्टे बनाए हैं और इस साइड भी पांच फंदे उल्टे बनाए हैं इस design को set करने के लिए, ठीक है। तो ये एल और एक्सेल दोनों इसको पहन सकते हैं, इतने साइज़ तक के आप बना सकते हैं। तो ये देखिए 110 फंदे हैं, 110 फंदे का आधा 55 फंदे होते हैं। तो हम 55 फंदे प्लस 10 फंदे हमने बटन पट्टी के डालने हैं, यानी कि पैंसठ फंदे हमने एक पार्ट में डालने हैं। इसके फ्रंट साइड के पार्ट में हमने पैंसठ फंदे डालने हैं। तो ये यहाँ पर मैं बटन पट्टी बनाऊंगी और यहाँ से हमने design को set करना है, ठीक है। तो ये देखिए 20 और 20, दो फूल हमारे 40 फंदों के बनते हैं और देखिए 40 और 15 फंदे हमारे और बन रहेंगे, यानी कि 55 फंदों में हमने design set करना है। 10 फंदे तो हम बटन पट्टी के अलग कर लेंगे, बाकी 55 फंदों में हमने इस design को set करना है। देखिए 40 फंदों में तो ये फूल हमारे दो बन जाएंगे, पर हमारे 15 फंदे रह जाएंगे जिसमें हमारा पूरा फूल नहीं बन पाएगा, इसलिए उसमें हम आधा फूल बनाएंगे, ठीक है। इतना पार्ट बना देंगे, इतना फूल हमने आधा बना लेना है। तो इतना बनाना है और यहाँ 10 फंदे हमने बटन पट्टी के बनाने हैं, तब हमारा design set हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने पैंसठ फंदे डाल लिए हैं, 10 फंदे बटन पट्टी के और 55 फंदों में हम design को set करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तीन फंदे देखिए पहले हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। और हमने जो ये फंदे हैं ना, इसको ढीला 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 ही हमने डालना है ताकि हम आसानी से बना सके, क्योंकि ये फर्स्ट रो से ही design स्टार्ट होता है हमारा बॉर्डर का। तो चलिए फंदे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे फंदे को अपनी ओर, दो फंदे उल्टे। और अब देखिए इस फंदे में हमने एक फंदे पर पांच फंदे बनाने हैं, बबल बनाना है इस पर। तो इसकी मैंने फुल वीडियो जो है बॉर्डर की अपलोड की हुई है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं डिटेल में। तो ये देखिए एक फंदे के मैंने पांच फंदे बना दिए हैं और ये सिलाई को पलट कर ये पांच फंदों को हमने पूरा उल्टा उल्टा बना लेना है। ये देखिए उल्टा उल्टा बना लेंगे। जो पांच फंदे हमने बनाए हैं एक के पांच, इनको देखिए मैंने उल्टा बना लिया। फिर से पलटेंगे सिलाई को और इसका एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। फिर से ये वाला फंदा इसी सिलाई में ऐसे डाल लेंगे और बाकी के जो चार फंदे बनाए हैं वो इसके ऊपर से ऐसे गिराते हुए चले जाएंगे। बहुत ही आसानी से हम बबल बना लेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये हमारा बबल बनकर तैयार हो गया। फिर से देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो फंदे। फिर से इस पर भी बबल बनाएंगे, इस फंदे पर फिर बबल बनाएंगे। यानी एक फूल में हमारे पांच बबल बनते हैं तो पांच बबल बनेंगे। ये देखिए ऐसे लपेटेंगे, दो फंदे हो गए और ये तीन सीधा बना लिया। फिर फिर ऐसे लपेटेंगे चार और फिर इसको सीधा बना लेंगे, ये पाँच, एक के पांच बन गए। फिर से सिलाई को पलट लेंगे और पांचों फंदों को उल्टा बना लेंगे। ये देखिए दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर सिलाई को पलटेंगे और एक फंदा इसका सीधा बनाएंगे और ये वाला फंदा जो है ये इसके ऊपर ऐसे इसी सिलाई में डाल देंगे और बाकी के चार फंदे जो हैं इसके ऊपर से ऐसे हमने गिरा देंगे। तो ये बबल देखिए हमारा बन गया। फिर से दो फंदे उल्टे और इस पे फिर से बबल बनाएंगे। तो चलिए मैं बबल बना लेती हूँ जैसे मैंने बताया है आपको। एक के पांच फंदे बनाएंगे, फिर इसको पांचों को उल्टा बना लेंगे। तो चलिए मैं बनाकर फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये तीन बबल हमारे बन गए हैं और फिर आप फंदे को अपनी ओर करेंगे, अब दो फंदे उल्टे बना लेंगे। तो ये देखिए हाफ हमारा design बन गया है। तो हमने ये हाफ ही बनाना है इस तरफ को, तो हाफ मैंने बना लिया। अब देखिए फंदे को पीछे करेंगे और ये देखिए अब यहाँ से हमने तीन फंदे सीधे बनाने हैं। अब हमने देखिए design दूसरा बनाएंगे यहाँ पर, जो ये फुल design है ना, ये देखिए जैसे हमने ये हाफ बना लिया, इतना हमारा ये बन गया। फिर उसके बाद ये वाला हमने तीन फंदे यहाँ पर बनाने हैं सीधे, फिर से ये हमारा फुल बनेगा हमारा design. ये देखिए ये जो हाफ है ये हाफ बनाकर अब हमारा फुल design बनेगा। तो देखिए कैसे तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये इसको थोड़ा ढीला करके ये तीन फंदे सीधे और फिर से सेम वैसे ही बनाएँगे जैसे हमने यहाँ पर बनाया है। दो फंदे उल्टे और इस पर बबल बनाएँगे। अब इस पे हमारे पाँच बबल बनेंगे। ये हाफ हमने बनाया है तो हमने तीन बबल ही बनाया है और जब हम फुल बनाएँगे तो हमारे कितने पाँच बबल बनेंगे, ठीक है। ये तीन हो गए और फिर ये ये देखिए पाँच। तो चलिए मैं बबल बना लेती हूँ, पाँच बबल बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पर देखिए तीन फंदे सीधे बनाए थे, फिर दो फंदे उल्टे, फिर एक बबल, फिर दो फंदे उल्टे एक बबल, दो फंदे उल्टे एक बबल, दो फंदे उल्टे एक बबल, फिर दो फंदे उल्टे एक बबल, दो फंदे उल्टे, यानी कि पाँच देखिए बबल हमने बना दिए हैं। ये हमारा फुल design बनेगा और ये हाफ बनाया था इसलिए हमने तीन ही बनाए थे क्योंकि हमने पचपन फंदों में ही सेट करना है। अब ये देखिए फिर से फिर से यहाँ पर तीन फंदे हम फिर से सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। फिर से दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर से इस फंदे पर हमने बबल बनाना है। फिर से सेम वैसे ही बनाएँगे जैसे मैंने ये बताया आपको कि एक फंदा आ, मतलब इस पे बबल बनाएँगे, फिर दो फंदे उल्टे, ऐसे ही सेम हमने ऐसे ही बना लेना है। तो पांच बबल बन जाएंगे ऐसे ही यहाँ पर भी। तो इसको मैं बना लेती हूँ, फिर इसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पर पांच बबल बना दिए हैं। ये देखिए दो फंदे उल्टे एक बबल, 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 दो फंदे उल्टे। अब फंदे को पीछे करेंगे और यहाँ पर ये वाला फंदा इसको सीधा बना देंगे, एक फंदा। अब यहाँ पर देखिए ये दस फंदे हैं, इन दस फंदे पे हमने बटन पट्टी सेट करनी है। फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे, ये देखिए एक फंदा बिना बुने हमने ले लेना है। फंदे को पीछे करेंगे, एक फंदा हमने बिना बुने ले लेना है। फिर से ये देखिए एक, दो, उल्टा बनाएंगे, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे उल्टे बनाने के बाद फंदे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा ऐसे उतार लेंगे और ये वाला फंदा हमने सीधा बना लेना है ऐसे। इसे बिना बुने उतारा है और इसे सीधा बना लेना है। इस तरीके से करने से ना हमारी जो बटन पट्टी है बहुत ही सुंदर बनती है। अब ये देखिए ये उल्टी साइड से हम आ गए हैं। तो ये देखिए इस फंदे को हमने ऐसे ही ले लेना है। फिर ये देखिए इस फंदे को ऐसे ले लिया, फंदे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा। अब ये देखिए बाकी सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बना लेने हैं। ये वाला फंदा हमने इस तरफ़ से बुन लिया था ना तो हमने इसको ऐसे उतार लिया और ये वाला फंदा नहीं बुना था, इसको हमने अब उल्टा बना लिया है। और बाकी के सारे फंदे हमने अब उल्टे उल्टे बनाने हैं, जो बटन पट्टी के भी हैं और जो design के भी हैं, सारे फंदे उल्टे उल्टे बनते चले जाएँगे। उल्टी साइड से हमने बटन पट्टी पूरी उल्टी उल्टी बना लेनी है। ये देखिए पाँच नौ हो गया और जो फंदा देखिए हमने यहाँ पर बिना बुने उतारा था, इसको भी उल्टा बना लेंगे। और ये अब design है हमारा, design को भी उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए इसको बना लेते हैं पूरी रो को उल्टा उल्टा। सीधी तरफ़ से मैं आपको दिखाती हूँ फिर। तो ये देखिए सीधी साइड से एक, दो, तीन तीन। तो ये देखिए फ्रेंड्स थर्ड रो, ये तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे उल्टे हैं design के, वो बनाएँगे। और अब यहाँ पर देखिए तीन का आ, एक करते थे जैसे हम बीच में, तो यहाँ पर दो का एक करेंगे। तो ऐसे फंदे को लेंगे और यहाँ पर ये देखिए दो का एक कर दिया मैंने। यहाँ पर जैसे हमारे गले की फली होती है ना, सेम ऐसे ही बनती चली जाएगी। फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा, फंदे को पीछे, ये वाला फंदा देखिए सीधा है, सीधा बनाएँगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। ये हाफ design हमने देखिए बनाया है, ऐसे ही हमने बनाना है। फिर देखिए आप दो फंदे यहाँ पर उल्टे हैं, उल्टे बनाएँगे। अब देखिए बीच में हमारे तीन फंदे सीधे थे ना, तो इसको क्या करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर यहाँ पर फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालेंगे, फिर जाली डाल के फिर ये वाला फंदा सीधा, यानी कि इस फंदे के दोनों साइड में जालियाँ पड़ गई हैं। अब फंदे को अपनी ओर, दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा।
एक फंदा सीधा। अब फिर यहाँ पर एक फंदा उल्टा बनाएँगे अब। अब यहाँ पर देखिए बीच में हमने हमारा ये पूरा बनेगा बीस फंदों का डिज़ाइन। तो यहाँ पर देखिए तीन का एक होगा। ये दो फंदे हमने ऐसे उतार लेने हैं और एक फंदा सीधा बनाना है। और ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। तो यहाँ देखिए फली सी हमारी बन जाएगी। फिर एक फंदा उल्टा फंदे को अपनी ओर करेंगे और फिर पीछे करेंगे एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। फिर से यहाँ पर देखिए दो फंदे उल्टे। ये देखिए हमारा design ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगा। बनाते जाएँगे यहाँ पे तीन का एक, तीन का एक, हर बारी में तीन का एक होता चला जाएगा, ऐसे ही घटते चले जाएँगे फंदे। तो हमारा ये देखिए ये वाला design बनता चला जाएगा। यहाँ पर देखिए बीच में हमारे कम होते जा रहे हैं फंदे और यहाँ पर बढ़ते चले जाएँगे। अब एक फंदा सीधा और यहाँ जाली पड़ेगी, फिर ये वाला फंदा सीधा, फिर जाली, फिर ये वाला फंदा सीधा, फिर देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। अब फिर से तीन का एक करेंगे हम, यहाँ पर दो फंदे ऐसे उतारेंगे और ये वाला फंदा उल्टा बनाएँगे। फिर से ये वाला फंदा जो है, ये दो फंदे हैं, ये इस फंदे के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ठीक है, फिर फंदे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे, फंदे को अपनी ओर करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब ये दो फंदे उल्टे बनाएँगे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा सीधा है ना, तो यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा हमारा सीधा है, तो फंदे को पीछे करेंगे, ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर ये देखिए बटन पट्टी हमारे यहाँ से स्टार्ट हो गई है। ये फंदा हमने बिना बुने उतार लिया है और बाकी के सात फंदे उल्टे बनाएँगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, और ये सात। फिर देखिए फंदे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा बिना बुने हम ऐसे सिलाई में ले लेंगे और इसको हमने सीधा बना लेना है। ये देखिए ऐसे ही हर बारी हमने करना है सीधी तरफ़ से और उल्टी तरफ़ से। देखिए सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, सिर्फ़ एक फंदे को हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है और बाकी के सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं। तो ऐसे ही हमारा ये देखिए design, हाफ़ design बनता चला जाएगा, बटन पट्टी भी ऐसे ही बनती चली जाएगी। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सीधी तरफ़ से ये तीन फंदे उल्टे बनाएँगे जो एक्स्ट्रा फंदे थे, और ये हमने दो फंदे design के उल्टे बना लिए, यानी कि टोटल पाँच फंदे उल्टे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा ऐसे उठाकर इसको सीधा करेंगे और ये और ये वाला फंदा लेकर दो का एक कर देंगे ऐसे सीधी तरफ़ से। फिर ये वाला फंदा देखिए सीधा दिख रहा है तो सीधा बनाएँगे और ये दो फंदे उल्टे, ऐसे मतलब हर बारी में कम होते चले जाएँगे यहाँ पर। और दो फंदे यहाँ पर उल्टे बनाएँगे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे और ये जाली वाला फंदा है, फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे और ये बीच में तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक दो तीन। फिर जाली डालेंगे और ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे। फिर से वैसे ही रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर तीन का एक करेंगे। अब ये देखिए बीच में ये दो फंदे ऐसे उतारेंगे और ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे, फिर इसको उतार इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। फिर ये वाला फंदा सीधा दिख रहा है, इसको सीधा बनाएँगे। जो फंदे उल्टे दिख रहे हैं उन्हें उल्टा बनाएँगे, ये दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, और फिर दो फंदे उल्टे। फिर यहाँ पर देखिए एक फंदा सीधा, फिर जाली डालेंगे, जाली डालते हुए तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक दो तीन। फिर जाली डालते हुए ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, सेम वही प्रोसेस जैसे हमने अभी बनाया ना, सेम वैसे ही यहाँ पर भी बना लेंगे। तो इसको बना लेती हूँ। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा देखिए हमने बिना बुने ऐसे ही उतार लेना है। फिर बाकी के सात फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं, ये उल्टे उल्टे बनेंगे। एक फंदा बिना बुने उतारेंगे ये देखिए, सात फंदे मैंने बना लिए। फिर फंदे को पीछे ये वाला फंदा ऐसे उतार लेंगे और ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे। ऐसे ही हमने बनाते हुए चले जाना है इसको और यहाँ पे फंदे कम होते जाएँगे और यहाँ पे फंदे हमारे बढ़ रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। जैसे हमने ये बनाया ना, आप यहाँ पर ये इस design की वीडियो देख सकते हैं, चैनल पे अपलोड की हुई है और मैं लिंक शेयर कर दूँगी आपको, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। और ऐसे ही हमारा ये बन जाएगा बॉर्डर। और ये हाफ design मैंने बता दिया है कैसे बनाना है और बटन पट्टी भी मैंने आपको लेफ़्ट साइड की बता दी है। अब राइट साइड की मैं बताऊंगी कि कैसे हमने बटन होल बनाने हैं और बटन, और देखिए बटन पट्टी हमारी अभी इस तरफ है, ये देखिए, और दूसरी जो हम बनाएंगे वो हमारी बटन पट्टी इस तरफ होएगी, तो और design हमारा ऐसे होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि कैसे हमने राइट साइड की बटन पट्टी बनानी है, बटन होल बनाना है और कैसे design को set करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आती है और आपको बताने का तरीका अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.